नौश्कार यूस्क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कारिक्रम इतिहास के पंद में अभी कुछ दिन पहले प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने प्रगती मैदान या जिसको भारत मंडपम कहा जा रहा है वहाँ जाके जो में जो सवागरे है जो सेंटर है उसका इनाँगरेशन किया था काम ऐसे पूरा नहीं हुआ है लेकिन प्रदानमंत्री अक्सर inauguration कर देते हैं उद्गाटन कर देते हैं काम चलते हुए पिछले साल एक साल होगे पिछले जून में प्रगती मैदान के पास में एक underground tunnel का उद्गाटन किया था उनोंने उस पे अभीरी काम जारी है अभी कुछ दिन पहले आप सबने अख़वा भारत मंडपम को inaugurate करने के लिए इसलिए थी कि जी ट्वेंटी समिट जो अगले महीने सप्टेंबर में होनी है वो यहां होनी है यहां पे सब लोग एकत्रित होके वहां meetings होनी ऐसे inauguration की राजनीती काफी पुरानी है मोदी जी की आदत क्योंकि उनको essentially ये उद्गाटनों मे एक भाषन देने का मौका मिलता है जो उद्गाटन हुआ है उसके बारे में हम बात करेंगे specifically लेकिन हम आज एक थोड़ा सा विस्तार करके चीजों के बारे में बात करेंगे कि किस तरह की architecture प्रस्तुत की गई है किस तरह की architecture शुरुवात की गई है मोदी जी के यूग में प scale पे बिलकुल सीना चौड़ा करके खड़े होने वाले structures हमेशा से पसंद थे जब मुख्यमंत्री थे गुजात के तब उन्होंने सरदार पटेल की वो रेकॉर्ड को तोड़ने वाली statue उसका project शुरू किया था तो हम इन सब चीजों के बारे में बात करेंगे कि आखिरकार इस तरह की जो architectural vision है यह हिंदुस्तान की जो पुरानी जो ट्रडिशन थी जो आजादी के बाद से प्रोजेक्ट की जा रही थी जिसको हम लोग एक तरह से secular architecture कहते थे उसको एक तरह से Hinduized architecture के तोर पेश किया जा रहा है कई बार समझ में नहीं आता कि secular convention center बन रहा है या फिर किसी मंदिर का निर्मान हो रहा है इन सब चीजों के बारे में हम बात करेंगे हमारे विशेशक्य हैं राम रह्मान जी जो जो बहुत ही multi-faceted talent है मूलता photographer है और photography में भी इनकी जो specialization है वो है buildings की photography architectural photography में इनका बहुत नाम और ख्याती है राम रह्मान मेरे बहुत सालों से मेरे परिचित है और मैं बहुत करीब से इनका काम देखा हूं और इनके इनका जो परिवार है वो भी बहुत illustrious परिवार है इनके पिताजी थे हभी रह्मान साब जो जो CPWD के chief architect थे डिल्ली में या हंदुस्तान के अलग-अलग जगाह में पहुत ही लैंड मार्ट विल्डिंग्स आपको देखने को मिलेंगी जो उन्होंने design कि थे जिनका होते थे उनकी राम रह्मान की माता जी इंद्रानी रह्मान थी जो क्लासिकल रित्यकति थी भरत नाट्यम कुची-पुड़ी ओडीसी कई तरह के जो dance forms थे उनमें उनकी expertise थी हिंदुस्तान की यह भी बोला जाता है इंद्रानी जी के बारे में कि वह हिंदुस्तान की पहली मिस इंडिया भी थी उन्हें सो पचास के दशक की बात मैं बता रहा हूं तो राम साब सबसे पहले तो हमारे इस कारिक्रम में आने के लिए बहुत धन्यवाद हम लोगों ने एक थोड़ा सा अलग हटके subject चुना है क्योंकि आप बहुत अच्छी तरह से समझा पाएंगे कि आर्किटेक्चर के थू किस तरह से एक सटल हिंदुत्व की राजनीती एक तरह से इंडिविजिलाइज्ड ग्लोरी की सर्च हो रही है हमारे कार्क्रम में जुडने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद है नमस्ते निलन जन जो पुराने दोस्त हैं और पुराने साथी जी फेलो ट्रैवलर जी आप बताएं कहां से शुरू करें मेरे खाल से हम लोग तो हम लोग तो यहीं से शुरू करें जो अभी तुरंत हुआ है कि जो प्रगती मैदान था वो एक खास कॉंटेक्स्ट में डिजाइन किया गया था और उसको लॉंच किया गया था उन्हें सो बह अत्तर में हिंदुस्तान के आजादी के 25 साल पूरे हुए थे हिंदुस्तान को एक मेजर इंडस्ट्रेल और पावर के तौर पे इस्टैबलिश करने के लिए एशिया 72 का एक इग्जिबिशन हुआ था राज रहवाल जो उस पीरियड के जो बहुत जाने माने आर्किटेक् सिगनेशर आपको हिंदुस्तान के अलग-अलग शहरों में देखने को मिलेंगे वो उस प्रोजेक्ट के साथ जुड़े हुए थे उसको पिछले 4-5 सालों में खासों से 2019 के बाद से उसको पूरी तरह से डेमॉलिश कर दिया गया कि जैसे हम लगता है कि बिलकुल एक पास् ह्दुस्तानमंत्री ने अपनी कलपना हिंदुस्तान की कलपना भारत की जो उड़ी प्रोजजेक्ट करना चाहते उसको प्रत्र सपरानमंत्री कि प्रतानमंत्री । गर राजपत का नाम कर्तवे पर तरग दिया था पिशले पांचे साल से सरकार ने और मोदी जी ने और राश्री स्वहिम सेवक संग ने है रायट्स पर कम आम एंफश्स दिया है बल्कि ये बुला है कि नागरिकों की का कर्तवे पहले है और उसके बाद उनके हक बाद में आते हैं तो हकों की बात मत परिए पहले अपना करतवे का पाधन करें आप से सुनना चाहेंगों अब मुझे थोड़ा सा बैक सीट लेना चाहिए और आपकी बात सुख़ाए। ठीक है. अच्छी प्राइक्तिम मैदान से हम शुरू करते हैं. उसका उद्गाटन अच्छी उन्यस सो बावन फिफ्टी टू या फिफ्टी थ्री में हुआ था. बिलकुल आजादी के बाद. मेरे पिता जी, हबीब रह्मान जो अमरीका में पढ़ के आये थे, आर्किटेक्चर, MIT, वो उन हिंदुस्तानियों में से उस ताइम ज्यादा तर हमारे जो एंजिनियरिंग या आर्किटेक्चर पढ़ने के लिए जाते थे, वो इंग्लेंड जाते थे. क्योंकि वो हमारा connection था इंग्लेंड के साथ, वो राज कर रहे थे हमारे ऊपर. लेकिल शायद पांच-छे ऐसे इंजिनियरिंग आर्किटेक्ट थे 1940 के दशक में जो अमरीका गए थे. और मेरे फादर को West Bengal, वो थे कलकत्ता के, उनको एक ये मिला था, grant या MIT जाने के लिए, जो बहुत मशूर यूनिवर्स्टी है, Boston में. जो जब वो वापस आए, उनका पहला project कलकत्ता में था, गांधी घाट. जो गांधी का, उन्होंने पहला ये समारक बनाया था, उनके हत्या के बाद, एक साल बाद, 48 में, नहीं, 49 में, 48 में उनकी हत्या हुई थी. ये वो वाला है, जो कलकत्ता का जो सबब, गारकपूर है, वहां पे लिखाए, उसके बारे में बात कर रहे हैं. हाँ, बिल्कुल. और उसको, वो जो उन्होंने बनाया उनकी ट्रेनिग आच्चुली, बाव हाउस, जो जर्मनी की जो स्कूल थी, जो हिटलर ने बेसिकली उस पे रोक लगाया था और सारे जो उस टाइम के आर्किटेक्ट थे, वो या इंग्लेंड या अमरीका भाग गए थे. तो उनमें से एक थे, वाल्टर ग्रोपियस, जो ह साइम, 1920 से लेकर modernism, architectural modernism, जो classical styles थे यूरप में, जो उनके जो rulers थे या राजा थे, वो बड़े-बड़े इमारत, सजावट के साथ, महेंगे वस्तूओं के साथ बनाते थे, इनका socialism, communism से जोड़ हो गया था, इन designers का, उन्होंने सोचा कि हम ऐसा कुछ बनाएं जो आम आदमी के लिए हो, और जो normal जीवन से जुड़ा हो, style में और बनने में और एक तरह का वो buildings ऐसे बनाएं कि वो लोग ये ना समझें कि ये हमारी लिए नहीं है, कि हम इसमें नहीं जा सकते, ये बहुत सजावट वाली building तो जब आजादी के बाद नहरू को ये गांधी घार बहुत पसंद आए थी, और उन्होंने कहा कि फादर को कि आप दिल्ली आओ, क्योंकि हमें बहुत कुछ बनाना है हमारे शहर में अब ये नया जमाना आया है, नया स्वाधीन था, तो हमें अब अपना कुछ बनाना है, और जो पहला exhibition था, वहाँ पे वो housing पे था, international housing, 52-53 में, और उसमें मेरा, मेरे पापा जो आए थे, CPWD में उस टाइम, वो senior architect थे, उन्होंने उसका plan बनाया था और पूरे देश से लोग आये, चोटे-चोटे घर्ड बनाये, उन्होंने वहाँ पे दिखाने के लिए कि ये हो सकता है, ये कम दाम में अच्छा कुछ हम बना सकते, mass scale पे, तो उस टाइप का जो ideal था उन लोगों का, वो था आम जनता के लिए ये नहीं था कि कुछ हम बहुत सजावट, दिखावट के लिए हम ऐसा कुछ बनाएंगे, 1972 में 72 में जब 25 साल हो गया आजादी के बाद और ये पहला trade fair हुआ था, उस टाइम उस जगे का नाम प्रगती मैदान हो गया था, वो बिलकुल पुराने के लिए के साथ, जो खाली की जमीन थी उस टाइम, वो थोड़ा develop हो गया trade center जैसे, उस में जो 5-6 जो जाने माने architect थे उस जमाने के, जो हमारे थे, हमारे आधुन एक modern architects, उन्होंने काफी buildings बनाए वहाँ पे, उनमें से राजरेवाल का नाम तो सबसे बड़ा है क्योंकि वो hall of nations जो उन्होंने बनाए थी और hall of states, वो बहुत ही अद्भुद बिल्डिंग थी क्योंकि वो concrete का बना हुआ था लेकिन उसका engineering जो था रो उसका जो conception था, वो बहुत ही अर्जीब, advanced और जिमाने भी वो building देखी है, वो हमेशा चकित रह जाते थे कि यह किस तरह से इसका structural design कैसा है? और वो कैसा खड़ा है क्योंकि वो जो राज रिवाल कहते थे वो उसका जो inspiration था, वो मुगल जालियों से आया था. लेकिन उन्होंने उस जाली को three dimensional बना दिया, object. cubic shapes के लगते हैं? जैसे उन्हों, ये structural designer जो थे engineer वो थे महिंदर राज जिनकी death अभी शायद दो साल पहले हुए. वो बहुत दुनिया के सबसे top engineers, उनका नाम है उन engineers में, पूरे दुनिया में और खासकर वो concrete के engineer थे. उन्होंने शुरुआत की लेकोबूजिये के साथ जब चंदीगर बन रही थी और फिर दिल्ली आये थे. तो ये history बिलकुल जुड़ा हुआ है, कि वो जैसे partition के बाद पंजाब का जो नया शहर बना चंदीगर. नहरु का ये conception था कि ये पूरे दुनिया के लिए एक symbol बने की modern architecture, जो आगे future के बारे में सोचते हैं, advancement, लेकिन simple material के साथ, क्योंकि हमारे अंग्रेजों ने हामें loot लिया था. 200 साल. तो कई बार ये लगता है कि पुराना जो secular tradition था उसको बिल्कुल दरकिनाद करके, उनको demolish करके, नए किसम के structures खड़े किये जा रहे हैं, जिनकी architectural roots हम लोग temple architecture में ढूंड सकते हैं. Well, you know, stylistically ये जो नए building जो बन रहे हैं, जो जैसे ये राजरवाल थे, मेरे फादर थे, हभी अचूत कानविंदे, वो भी Harvard से पढ़के आये थे, 1950 से पहले दिल्ली. उन्होंने दिल्ली में बहुत बड़े-बड़े building बनाएं. बहुत उनका मशूर IIT कानपूर का building है. जी. तो ये ये जो आर्किटेक्ट थे, जो material यूज़ कर रहे थे, वो बिलकुल आधुनिक था. और local था, local पत्थर, local इंट, क्योंकि उस टाइम हमारे पास steel भी नहीं था इतना, ना बड़ा, ना बड़ा glass था. इसलिए जो all of nations बना था, वो steel से नहीं बना था. अगर कहीं और, किसी और देश में बनता दुनिया में, वो steel से बना थे. लेकिन ये building बिलकुल जैसे हाथ का बना हुआ है, जो कारीगर थे, हरियाना के, राजिस्थान के, पंजाब के, यूपी के, वो छोटे-छोटे गाउं से आये थे और उन्होंने इतना अजीब सा building अपने हाथों से बनाया है, कि वो दुनिया में उसका जिकर हुआ है, कि ये कैसे building बनी है, आप जो आप कह रहे हो, कि मोदी के, यूव में, उनके, उनके, जैसे ये building बन रहे है, इनका actually connection हमारे इंडिया से बहुत कम है, जैसे भारत मंडप हम आप देखें है, वो लगता है कि किसी tribe का, मालुमी, flying saucer या space से आया हूँ है, जैने को बोलते हैं कि ये shunk के shape का है, वो actually shunk लगता नहीं है, लेकिन लगता नहीं है, मैंने काफी कोशिश किया उसके photos को अलग-अलग बिशा से जो photo खेजे गए है, उनको देखके समझे कि यहां किस angle से shunk resemblance दिखा नहीं. नहीं, उनका actually यह जो आप secularism की बात कह रहे हैं, यह जो नए building जैसे नया parliament का उद्खाटन हुआ या यह भारत मंडपम, जिसका नाम रखा हुआ है, यह actually है हमारे जनतंत्र के लिए, खास parliament. लेकिन उसका उद्खाटन इन्होंने कैसे किया, वो सारे हवन हुआ वगएरा वगएरा यह तो बिलकुल Hindu religious ceremony था. और वो सेंगोल को उठाके ले आए और उसको उसके उपर एक false historical narrative सबके सामने पेश करने की कोशिश की, जबकि इतिहास में कुछ ऐसा था ही नहीं. एक ceremony हुई थी लेकिन उसका कोई उस तरह से symbolic value of transfer of power का था ही नहीं. नहीं सेम यह बिलकुल वही हुआ भारत मंडपम में क्योंकि फिर वहाँ हवन हुई और पूजा वगएरा जैसे यह गए थे बनारस जब उन्होंने देखो बनारस के साथ क्या किया उन्होंने जो बहुत पुराना शहर एतिहासिक शहर वो सारा उन्होंने तोड़ दिया गं अंदिर तक और बिलकुल बिना किसी कारेक्टर के साथ ऐसा एक पत्थरों का यह पत्थरों का यह शहर को एक्शली बाट दिया, काट दिया बीच में और जो उसमें जो लाइफ थी जो दुनिया से लोग आते थे बनारस को देखने, पुराना शहर और पुराना इतिखास ज उसको बनाने में उन्होंने कितने छोटे-छोटे मंदिरों को तोड़ा है, जो उस इलाके में थे, सही, सही, आप बोलें, मेरे को, मेरे बच्पन के यादे जुड़ी हुई है, बनारस के साथ, और वही ऐसी चीजे, सोमनाथ में देखने को मिलता है, जहां पत्रकार के हैसि से कईवा जाने का मौका मिला, धर्म में विश्वास ना रखते हुए भी, वहाँ एक अजीब किसम की सिरिनीटी मिलती थी, वो जो की समझ में आता है, पूरी तर से ध्वस्त कर दियागे, क्योंकि वहाँ पे भी पेव्ड कॉंक्रीट फुटपास बना दिये हैं, लोगों क घूमने के लिए उसको हर जगा को एक परेटक स्थल में बदलने की कोशिश हो रही है, अभी मोदी जी ने कहा कि इतने करोर लोग बनारस में टूरिस्ट आये हैं, तो किसी भी चीज को सिर्फ एक टूरिस्ट डेस्टिनेशन में कनवर्ट करने का ये जो एफर्ट है, ताकि कि किसी तरह से नंबर दिखा सकते हैं कि जी हमने इतना नंबर गेन करा दिया लोगों के आने का, लेकिन जो जगा की जो सैंक्टिटी होती है, थोड़ा सा प्रगति मेदान से हट के बात करें, एक और वहती इंपॉर्टन जिसमें आपके पिताजी भी इन्वार्ट के उसी पिरियड में, फिफ्टी में वो दिल्ली आ चुके थे और यह वही पिरियड है जब जो राजपत जिसको रीनेम क्या था, जो अंग्रेजों के समय में किंग्स वे था, उसका एक्स्पैंशन हुआ था, सरकारी बिल्डिंग्स, जो मिनिस्ट्रियल बिल्डिंग्स हैं, उसक भवन, खृषी भवन, शास्री भवन धीरे बनते गए और अब सेंट्रियल विस्ता के नाम पर यह बना है, इसको कर्तवे पत बना दिया गया और प्लान है कि इन बिल्डिंग्स को जो मिनिस्टेरियल बिल्डिंग्स हैं, इनको डिमॉलिश करके नए कॉंक्रीट के टावर खड़ किये जाएंगे, बहुत ही लिमिटेट स्पेस में बहुत हेवी यून, मतलब रोज लोग जाएंगे वहाँ पर काम करने के लिए, इसके बारे में लोगों की काफी कंसर्ण्स भी हैं. देखी, अब यह जो हो रहा है, यह जो बिल्डिंग्स बने थे उस जमाने में, जी, उन पे काफी पब्लिक और डेमोक्राटिक डिबेट हुआ था, जी, यह अच्छे बिल्डिंग है, ठीक है, इनका स्टाइल ठीक है, कि नहीं, यह अखबारों में होता था, पार्लिमंट के अंदर होता था, वो मिनिस्टर जवाब देते थे, प्राइम मिनिस्टर जवा कि ऐसा कोई डिबेट बिल्कुल नहीं होता है, ना कैबिनेट के अंदर, ना पार्लिमंट के अंदर, ना पब्लिक में, और यह पहली बार हुआ है कि इतने बड़े-बड़े प्रोजेक्ट बन रहे हैं, बिना कोई से, लोगों को यह भी नहीं मालूम कि कितना पैसा खर्च हो रहा है, दूसरी बात है यह जो राजपत पे जो अंग्रेजों ने बनाया था, एक तो पहाड़ी पे और पार्लिमेंट जहां है, वो राजनी के लिए था, politics वगएरा, उधर पहाड़ी पे, राजपत, एक हिस्सा राजपत का जहां नैशनल म्यूजियम है, दूसरी और बाद में इंद्रा गांधी नैशनल सेंटर फर दी आर्ट्स का वो जमीन, बड़ा सा जमीन दिया गया, लेकिन वो बना नहीं पूरा, क्योंकि उस टाइम वो बजट नहीं था, अब यह क्या कर रहे हैं, इसको तोड़ के, खास नैशनल म्यूजियम जो उस टाइम, शाय आया था, और बहुत पक्का बिल्डिंग है, उस बहुत पक्का, बहुत ही, बहुत ही सुन्दर म्यूजियम है वो, हाँ, बिल्कुल, और उसका एक्शन उस टाइम भी वो पूरा बना नहीं था, तो एक हिस्सा, अभी भी जमीन बहुत खाली है, उसके कॉमपाउंड में, ज उसके बिल्कुल सामने, दस साल पुरानी, बिल्कुल नई बिल्डिंग है, Ministry of External Affairs, जवाहर भवन, वो अभी अभी बनी है, और अब उसको भी तोड़ रहे हैं, और वो बिल्डिंग, एनरजी एफिशेंट है, उसके सारे modern facilities है, उस बिल्डिंग के अंदर, अब यह नहीं की बात है, कि यह सारे museum जो है, North Block और South Block जहां अब ministerial buildings है, सारे जो offices हैं, तो यह वहाँ shift कर जाएंगे, और ministerial buildings और जगा चले जाएंगे, प्रधान मंतरी का एक बहुत ही fancy, बहुत ही महेंगा नया office भी बन रहा है, इसी complex में, Central Vista Project के अंतर, और और इन museums में, जो सबसे खत्रा है, जो आपने जो democratization की जो बात की की, जो इसका erosion हो गया की उसमय बहस होती थी, इन museums में क्या रखा जाएगा, किस तरह से रखा जाएगा, क्या इतिहास पेश किया जाएगा, इसके बारे में सिर्फ bureaucrats टाएक कर रहें, political leaders टाएक कर रहें, भारते जनता पार्टी से जुड़े हुए, और जो professional historians या जो museumologists हैं, उनका उनके साथ कोई भी चर्चा नहीं हो, बिल्कुल, उनका actually काफी debate चल रहा था, क्योंकि एक तो ये solid building जो बनी हुई है, National Museum, उसमें जो समान रखा हुआ है, painting, sculpture, textile, अब वो बहुत नाजुक चीज है, हजारों साल कुराने है, महिंजोदारों के है, कहीं पूरे इंडिया से आये हुए, चीन से भी आये हैं, अब उन चीजों को उठा के उधर लेना, ढखेलना, इतना damage हो सकता है, ये सारे जो विशेश अग्या हैं, वो कहरें कि ये बहुत खतरनाक चीज है, एक बड़े museum को ऐसे shift करना, क्योंकि वो objects क लिए खतरा है, दूसरी बात जो आप कह रहें कि ये इसका content क्या होगा, इसका रूप क्या होगा, वो तो अब साफ लग रहा है, ये basically हिंदुत्वा project हो गया है, और ये projection होगा हिंदू राष्ट्र का, जैसे ये सारे buildings, इनके उद खाटन पे आप देख रहे हो, जो अब कु अजीब अजीब से graphics और rocket उड़ता हुगा, दिखता है कुतुब मनार के ऊपर, अब ये बहुत अजीब सी चीज़ है, अब कुतुब का इतिहास देखो, क्या है, उस मिनार का, उसका architecture देखो, उसका symbolism क्या है, और उसके ऊपर आप ये कर रहे हो, similarly, बनारस में यार राष्ट पधिभवन, जब अब ये beating retreat होता है, जन्वरी में, वो सारे laser light लगा रहे है, laser projection लगा रहे हैं, building पे, तो ये एक नया cultural push हो गया है, कि आप लोगों को खाना मत दो, जैसे France में Marie Antoinette का बहुत famous phrase था ना, कि let them eat bread, let them eat cake. के पास लोगी ना हो, तो उनको cake खिला दो, तो ये ही हो रहा है, लेकिन ये हो रहा है, ये show के साथ, कि आप laser show कर दो, रंगीन light लगा दो, light बदलते दो, जाओ, और बस वो उससे प्रजा खुश हो जाएगी, कि ये बहुत कुछ अच्छा हो रहा है, लेकिन का दाम देखो, प्यास का दाम देखो, उस पे तो कोई, इनका फिकर तो है नहीं, तो ये अजीब सा हो रहा है, कि ये बड़े बड़े building बनाओ, दिखाने के लिए, बिना कोई planning, बिना कोई सोच के, और अब भी भी वो कह रहे है, रूमर आ रहा है, पार्लिमंट से ये जो नई building बनी है, इ इसलिए वो मॉन्सून सदर वहां नहीं हो रहा है, पुराने building में हो रहा है, तो ये अर्जीब सा हम mindset में फस गए हैं, मालूम नहीं अब कैसे निकलेंगे, वो इसका है कि हिटलर के साथ भी है, जो लोग कहते हैं न, ये जो fascist leaders थे, अगर आप वापस जाओ, 1940s में, 30s में, Hitler और Mussolini, Hitler तो Germany का ruler था, fascist, Mussolini, Italy का, इन दोनों ने ऐसे बड़े-बड़े architectural projects का, उन्हों ने सोचा हम बनाएंगे, निर्मान, Hitler का बहुत famous connection था, Albert Speer, जो German architect था, वो बन गया, जैसे हमारे विमल पटेल हैं यहां पे, जो एक single architect बन गया, मोदी का, Albert Speer थे Germany में उस time, और Hitler का idea था कि आधा Berlin को बिलकुल मिटा के एक बहुत बड़ा जर्मानिया बनाएं, और उसके अगर आप model देखें आप, वो भी बड़े-बड़े building, doom वाले building, लेकिन अच्छा हुआ कि वो कुछ बना नहीं क्योंकि वो Hitler युद्ध में हार गए, लेकिन यह जो ऐसे जो leader है, जो anti-democratic हैं, वो सब यही सोचते हैं, स्टालिन ने भी थोड़ा किया था राशा में ऐसे, बड़े-बड़े, you know, grand building, रोम सोचके कि हम जैसे रोम था, वैसे हम कुछ बनाएंगे, तो यह ऐसे जो leaders है, इनके दिमाग में यह vision आता है कि हमारे नाम पे हम कुछ ऐसा, कुछ इतिहास, अपने, you know, 30-40 साल, 100 सार बाद, लोग याद करेंगे कि इतना बड़ा बनाएंगे, तो जब यह पुराने जो building से structure थे, चाहे वो प्रगती मैदान हो, चाहे वो जो ministerial buildings जो अभी फिलाल exist कर रहे हैं, जिनका demolition का वक्त अभी कुछ ही समय के बाद आने लगेगा, एक-एक करके उनको demolish करके बनाए जाएंगे, तो इसमें जो आप तो काफी intimately जुड़े हुए हैं जो architectural जो community है हिंदुस्तान में, उन लोगों को, उन लोगों की क्या reactions है इन सब चीजों के बारे में उनको कैसा लगता है, अपने अपने सोच के जो building से उनको नश्ट होते देखते हुए, नहीं, देखिए, यह जो office buildings है, ठीक है, वो practical buildings थे, वो लेकिन थोड़ा बहुत उन में architectural style भी है, जैसे आप शास्त्री भवन देखें, उस टाइम नहरू ने कहा था कि देखो हमारे जो कलाकार है, जो artist है, जो sculptor है, उनको काम दिया जाए और शास्त्री भवन में बड़े-बड़े murals सतीष गुज्राल के और वो बहुत मशूर हो गाए, अब उनका क्या होगा जब वो building को तोड़ेंगे, यह तो art history का हिस्सा है और आजकल उनका जो value है, वो उस time, जो हमारी culture थी, उसका नमूना है और वो बहुत सुन्दर है, वो हाथ से बने हुए, ceramic से बने हुए, तो खास यह जो reaction, hall of nations पे हुआ था, हमारे architects और engineers, क्योंकि वो ना सिरफ architectural, engineering feet भी था, लेकिन वो engineering feet भी था और वो पूरे, मैंने का कि दुनिया के लिए यह feet, दुनिया उसको मानती थी और अब भी actually उस building का इतिहास, बाहर के museums में दिखने जा रहा अभी Victoria Albert Museum में होगा अगले साल, March में exhibition, Museum Modern Art New York में था पिछले साल, उससे पहले Paris में, Pompidou Center में राजेवाल का बड़ा exhibition था, तो यह हमारे architects को अब यह लग रहा है कि उनका connection जो था national building बनाने में वो गया क्योंकि अगर आप देखे यह जो भारत मंडपम बना है या अमबानी ने जो अभी बंबाई में बनाए यह दोनों ऐसे फर्मों ने बनाए जो बाहर के हैं एक तो टेकसेस का है यह होंग कॉंग का है और यह फर्म तो commercial firm है इनका architectural value कुछ हाई नहीं और जो material वो use कर रहे वो दुनिया में कहीं भी हो सकता है तो यह building ठीक है बंबाई में बना या दिली में बना है लेकिन यह तो कहीं भी बन सकता है इसका हमारे देश से कोई लेना नहीं देना है culturally वो सिरफ आप थोड़ा वो lotus का symbol या more का punk लगा दें उससे कोई मतलब नहीं है वो कार्पिट लगा दो या कुछ painting बना दो लेकिन वो building का जो substance है जो उसका कोई हमारे देश से connection नहीं है यह तो कहीं भी बन सकता है actually वो जो आप कह रहे थे न पटेल statue गुजरात में अब हसने की बात है कि वो पूरा statue तो चीन में बन के आया है और उसका जो base है वो अमरीकन architect ने बनाया नियू यॉर्क से तो उसमें कोई हमारा हाथ ही नहीं है वहां जाके कोई made in India की बात में इंडिया की बात हाई नहीं उसमें हम इस जो बातचीत करें आपके साथ इसके अंत की तरफ हम लोग बढ़ते हैं जो एक जो सबसे जो symbolic और जिसके बारे में हर हिंदुस्तानी की कुछ imagination है कुछ उसके बारे में सोचे चाहे वो गए हों या आ गए हो एमदाबाद में साबर्वती आश्र उगांती जी के simplicity के साथ जूड़ी हुई है बिल्कुर उसको भी पूरी तरह से रेनोवेट करने की कोशिश की जाए इसके बारे में opacity तो हर जगा है बहुत कम हमें पता है कि exactly क्या करना चाहते हैं लेकिन इतना पता है कि कुछ परिवर्तन करना चाहते हैं जिससे लोग नाखुश हैं वहां जो रहते हैं उन लोगों को तक्रीफ होने वाली है ठीक उस तरह से जैसे अमदाबाद में साबर्मती riverfront project की समय जो लोग नदी के तट पर रहते थे उनको dislocate होना पड़ा था उनके मकान तोड़ दिये गए रही है कि उनको कहीं और rehabilitate किया गया या नहीं नहीं मैं मिला उनसे बताई और साबर्मती आश्रम के बारे में अपने विचार बताईए इसका जो साबर्मती का जो riverfront बनाया है वो वो concrete का tank है वो जैसे बांद बना हुआ है और वो पानी ज्यादा वो नर्मदा पानी से आ र आदी थी जब मौनसून आता था वो भर जाता था पानी से बाकी महनों में वो पतला सा पानी का यह होता था रेथ में और वहाँ ecology था यह जो आमदबाद में बहुत मशूर textile का जो काम होता है वो बहुत उस साबर्मती के base पे होता था यह जो छपाई का काम है hand block printing रंग वगेरा वो सारा वहां से हटा दिया और एक ऐसा tank बना हुआ है जिसमें पानी वह बहता भी नहीं है और वह पानी सड़ जाता है वहां पर और वह बिलकुल गांधी जी के आश्रम के सामने है ना वह आश्रम जो गांधी ने सोचा simple life जुड़ा हुआ environment के साथ बक्रियों के साथ पेड़ों के साथ अपना बुन्ना अपना वो चर्खा चलाना जो आप पहन रहे हो अपना चप्पल बनाना वो उनका culture था और जो आश्रम में जो उनका जो छोटा सा कुटिर है वो तो पूरे देश और दुनिया में famous है और उनके जो छोटे चश्मे खड़ाओं भी चोटा सा पेन और घड़ी इतना powerful symbol था इस आदमी का इतना इस आदमी ने पूरे दुनिया को हिला दिया और अंग्रेजों को उसने भगा दिया यहां से सिर्फ इन चीजों के साथ और अपने अपने दिमाग के साथ साबरमती में भी करीबं 1963-64 में शायद चार्ल्स कोरिया जो बहुत मशूर contemporary architect थे उस time उन्होंने बहुत सुंदर सा museum बनाया था वो था बिल्कुल modern बिल्कुल आदुनिक लेकिन उसमें जो रस थी वो बिल्कुल गांधियन थी वो simple structure था जैसे खुला हुआ, potyards, simple पत्थर, eat, उपर से tiled, वो जो जैसे ये भारत मंडपम है ना ये बिल्कुल उससे इतना दूर है और उस time जैसे ये जो शुरुवात में हमने की थी ये गांधी घाट उसका भी ऐसे ही कुछ गांधी घाट भी एक तरह से उसी को उसी को mirror करता था. आइडिया तो वो ही था कि थोड़ा गांधी का जो spirit था जो कि वो reflect हो building में और उस जगह में जहां कोई जाए उनको कुछ लगे जैसे हमारे अगर आप सांची जाओ या ऐसे जगह जाए आपको लगता है कि इस जगह में कुछ है और इसने ये जो बना हुआ है कि इसमें कुछ पावर है कुछ imagination है कुछ और उससे लोग प्रेरित होते हैं वो कुरिया के building में थी अब जो क्या बना रहे हैं मालूम नहीं जैसे आपने का कि इसको मालूम नहीं की क्या हो रहा है और कितना पैसा खर्च हो रहा है वो बनाएंगे अब वो भी laser light और ये drone शो वगेरा के साथ वो उसका उध्गाटन हो जाएगा वो जिसमें remote किसी सदान मंत्री के हाथ में रहता एक्चुली उसको operate कोई और करें जैसे अभी हाल के एक वीडियो में जब भारत मंडपम का जो inauguration हुआ था वो वीडियो बहुत ही जगा दिखाया गया था कि इस तरह के gimmicks भी किये जाते ह हैं लेकिन आपने एक जो बहुत बड़ी बात बोली है एक तरह से connecting हमको मतलब हर तरह के structure में कि जो spirit थी जो पुरानी जो जो लोगों के दिल को चुझा ती वो खतम हो रहा है और अब आप जाईए कहीं और उसको जाके चौक तो अब एकदम बिलकुल astonished हो जाईए और उसक के पहले जो गुजाद के मुख्यमंत्री के काल में भी जो देखे हैं हम लोगों ने वो एक तरह से erase होता हुआ दिखाई देता है तो आपने मतलब इस पूरे process को बहुत अच्छी तरह से समझाया राम रह्मान साहब और इसके लिए मैं आपको बहुत धन्यवाद देता हू और मारे कालिकर में जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद शुकर को जान हूँ कि आपने मुझे बुलाया और सोचा मेरे बारे में और ऐसा topic भी उठाया कि लोगों तक पहुंचे आपको इतने सालों से जानते हैं आपको पता है कि आप किस कितने दिल लगाके आप इन बिल्डिंग्स की इन आर्किटेक्शन की इस पूरी की पूरी जो लैंड्सकेप है इनकी किस सरे से आप फोटोग्राफिक करते थे और आप से लगातार इनके बारे में चर्चा होती रही है मैं बहुत भागेशाली रहा कि आपके पिताजी के साथ भी अपने यंग हताब उन से मेरी मुलाकात की बने मात बारे करेक्शन की निलांजन शुक्रियाद